नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल पर आपका हारदिक स्वाकत है रोजाना ये एक ओस्ती लेने लग जाओ 90 साल के बजूर्ग में भी ताकत आ जाएगी दोस्तों वात पित और कप से जुड़े दोस दूर हो जाएगी नसों में ब्लोकेज और जोड़ों का दर्द य आपको जीवन में कभी नहीं स्थाएगी आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमतकारी दवा के बारे में बताऊंगा दोस्तों यदि आप इस दवा का सेवन हमारे दवारा बताएगे विदी के साथ करेंगे और इस दवा के साथ में ये एक चीज भी खा लेंगे त जाएगा यदि मैं आप सबसे पुछों कि हमारे सरीर में कोई भी बिमारी होती क्यों है उसका कान क्या होता है तो आप बोलेंगे वात पित और कफ के कान ही हमारे सरीर में बिमारी होती है और यदि मैं आपको एक ऐसी दवा बताऊं जो इस वात पित और कफ को बैलन्स करने का काम करेगी तब तो आपके स्रीर की हर बीमारी का इलाज हो जाएगा ना दोस्तो और वैसे भी दोस्तो वात पित कफ हो या हमारे स्रीर में कोई भी बीमारी हो वो किसी ना किसी विटामिन और मिनरल की कमी के कान ही होती है जैसे आप example के तोर पर ले लीजिए कि यदि आपकी आँखों की रोशनी कमजोर है तो हम कहेंगे कि आप vitamin A कम लेते हैं vitamin E कम लेते हैं तो दोस्तों मैं आपको ऐसी दवा के बारे में बताऊँगा जो आपके स्रीर की हर vitamin और mineral की कमी को दूर करेगी जिससे आपका वात पित और कप का imbalance पंजुद है वो दूर हो जाएगा नसों की blockage आपकी खुल जाएगी bad cholesterol आपको नहीं होगा जोडों का दर्द आपको नहीं होगा घुटनों का दर्द नहीं होगा हडियों की कमजोरी आपकी दूर हो जाएगी गठिया की समस्या दूर हो जाएगी आपके सरीर की कमजोरी दूर हो जाएगी आपके चहरे पर भी नया गलो हाजएगा इतनी चमतकारी और इतनी कारगर दवा है ये लेकिन आपने इसके साथ में एक अन्य चीज़ का सेवन जरूर करना है तब ही आपको इसका पर फाइदा देखने को मिलेगा दोस्तो आज किस वडियो में हम जिस दवा की बात कर रहे हैं वह है दोस्तो मल्टी विटामिन की गोली दोस्तो मल्टी विटामिन आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से बड़ी असानी से मिल जाएगा आप मेडिकल स्टोर पर जाकर बोलिए कि मुझे मल्टी विटामिन चाहिए तो वो आपको मल्टी विटामिन का पत्ता देतेगा दोस्तो मल्टी विटामिन बहुत सारी कंपनिया बनाती है आप मल्टी विटामिन का सेवन कर सकते हैं या फिर फिस ओयल का सेवन कर सकते हैं दोनों में से आप किसी भी एक चीज का सेवन कीजें और आपने इसकी एक गोली का सेवन हर रोज करना है और दोश्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके स्रिज की हर त्रहें की विटामिन और मिनल की कमी दूर हो चाएगी जैसे विटामिन डी की कमी के कान हमारे सिरीर की हडियां कमजोर होती है लेकिन यदि विटामिन डी अधिक हो जाए तो दोश्तों उससे भी बुरा आसर हमारे सिरीर बरपड़ता है तो इसलिए आपने इनका सेवन करना कैसे है आप एक महिना लगातार इस गोली का सेवन कीजिए उसके बाद आप दो महिने लगातार ब्रेक दीजी फिर तीसरे महिने फिर एक महिना सेवन कीजिए यानि एक क्वार्टर में आपको इसका सिरफ एक महिना सेवन करना है पूरे साल में आपको इसका सिरफ चार महीना सेवन करना है और एक महीना सेवन करने के बाद आपने दो महीने का गैप देना है यही है इसके सेवन का सही तरीका और तब ही आपको प्रोपर फाइदा मिलेगा यदि आप इसका लगातार सेवन करेंगे तब भी नुकसान है नही सेवन करेंगे तब भी नुकसान है और वैसे भी दोस्तों, 40 साल से उपर का जो भी व्यक्ति हैं उसको मल्टी विटामिन का सेवन जिरूर करना चाहिए, अपने सरीर को तंद्रूस्त बनाए रखने के लिए अपने सरीर की कमजोरी का इलाज करने के लिए, चेहरे पर नए गलो लाने के लिए, हार्ड टेक, हार्ट प्लोके जैसे बीमारियों से बचे रहने के लिए, सारीरी का दर्द से बचे रहने के लिए, आपके बड़े बज़ुर घर में कहते होंगे न, कि आज मेरे कमर में दर्द है आज मेरे खुटनों में दर्द है दोस्तों वो कहीं न कहीं कैलिसियन की कमी से होता है मल्टी विटामिन की कमी से होता है विटामिन डी की कमी से होता है और लेडिज में तो वैसे भी विटामिन डी की कमी बहुत अधिक पाई जाती है ये तो हो गई दोस्तों आपने इस गोली का सेवन करना है और इसका सेवन आपने करना है खाना खाने के बाद आप सुबह जब आप नाश्ता कर ले उसके आदे घंटे के बाद आप इसका सेवन कीजी या फिर आपको रात को सोते समय खाना खाने के आदे घंटे के बाद आपने इसका सेवन करना है, चाहे आप दिन में करें, चाहे आप रात में करें, इसके साथ में दोस्तों आपने एक चीज का सेवन और करना है, वह है दोस्तों मेथी दाना, दोस्तों मेथी दाना का आपने एक चमच लेकर रात भर के लिए एक गिलास पानी में भीको कर रख द और फिर देखिए कि कैसे आपका स्रीर बिलकुल तंदरुस्त हटा कटा बन जाएगा, मजबूत स्रीर के आप मालिक बन जाएगे, बीमारियां तो आपकी गली भी भूल जाएगी, दोस्तों गली के बाहर से ही वापसी हो जाएगी, इतनी ताकत आपके स्रीर में आ जाएगी, तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी आज से ही इस गोली का सेवन शुरू कर दीजे और अपने शरीर को निरोगी बना दीजे दोस्तों यदि आप हमारी चैनल पर नए हैं और ही यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे जिससे की हमारी आने वाली सभी वीडियो आप देख सके और साथ में बेल के आईकोन को भी दबा दीचे धन्यवा दोश्तो